ये भूमि है सांस्कृतिक धरोहरों की, ये भूमि है आपसी प्रेम और भाईचारे की, ये भूमि है बहादुरों और मजबूत इरादे वालों की। ये देवभूमि uttarakhand है। कुदरत ने जहां चारों ओर अलौकिक सौंदर्य की छटा बिखेरी हुई है, वहीं uttarakhand प्रदेश अपनी अनूठी संस्कृति एवं लोककला के लिए जाना जाता है। परंतु जहां एक ओर खुशहाली है, हरियाली है, वहीं दूसरी ओर uttarakhand आज भी पलायन की पीड़ा झेल रहा है। uttarakhand वासी मजबूरन बस रोजी रोटी और बेहतर भविष्य की तलाश में गांवों से शहरों की तरफ रुख कर रहे हैं और गांव खाली हो रहे हैं। लेकिन इस पलायन के दौर में uttarakhand का एक क्षेत्र ऐसा भी है जो देखने में कोई आम गांव ही लगता है, लेकिन यहाँ जो हुआ है उसने यहाँ रहने वालों की किस्मत ही बदल दी है। आज हम पहुंचे हैं पौड़ी गढ़वाल के बीरोखाल ब्लॉक क्षेत्र के ग्राम जमरिया में। सुखी संपन्न इस गांव में आज हर चीज बढ़ी है और जो कम हुआ है वो है पलायन। कुछ साल पहले इस क्षेत्र के लोग भी नौकरी की तलाश में शहरों की ओर रुख कर रहे थे, लेकिन आज इस क्षेत्र में पलायन की जगह reversemigration हो रहा है। reversemigration का एक उदाहरण पेश किया है हर्बल प्रदेश कहे जाने वाले uttarakhand में Ambe phytoextracts private limited ने। Ambe phytoextracts private limited मानो इस क्षेत्र के लिए वरदान बनकर आई और काफी हद तक क्षेत्रवासियों का वनवास खत्म हुआ। Ambe phytoextracts private limited का इस क्षेत्र में आगमन एक क्रांतिकारी शुरुआत थी। 60,000 स्क्वायर फीट में फैले इस प्लांट में herbal extracts, nutraceuticals, food powder, health care और cosmetics केयर जैसे क्वालिटी प्रोडक्ट्स तैयार कर यूरोप, यूएसए, एशिया और अन्य कई देशों को एक्सपोर्ट किए जाते हैं। वर्तमान में 100 से भी अधिक लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप में रोजगार प्राप्त है।
और जहाँ हमारी फैक्ट्री लगी है वो मेरी जन्मभूमि है। हमारी फैक्ट्री इससे पहले गुजरात में थी और वहाँ से uttarakhand आने का जो डिसीज़न है वो डेफिनेटली एक कॉमन डिसीज़न नहीं है। 3-4 साल तक हम लोगों ने अपने लेवल पे, पर्सनल लेवल पे प्रयोग किए और बहुत अच्छे नतीजे आए। और फिर हमें लगा कि नहीं, अब इसको ऐसे नहीं, प्रयोग नहीं करने, अब इसको कुछ कमर्शलाइज करना चाहिए। और हमने गुजरात से फैक्ट्री उठाई और uttarakhand ले आए।
यहाँ की परिस्थिति कुछ ऐसी थी कि ना व्यवसाय के ज्यादा मौके थे और न ही रोजगार के साधन। यहाँ का युवा पसोपेश में था, जैसे अनूप सिंह, जो बेहतर भविष्य के लिए परिवार से दूर शहर में अपनी जमीन तलाश रहा था।
मैंने सोचा कि एजुकेशन पूरी करने के बाद या तो आर्मी की ट्राई की जाए, तो आर्मी की ट्राई में नहीं हुआ तो फिर वही यहाँ तो यही होता है पहाड़ में कि चलो जी दिल्ली चलो। तो मैं दिल्ली गया, मैंने वहाँ प्राइवेट जॉब करी 5-6 साल। तो वहाँ पे बसों का किराया, रहने के लिए कमरे का किराया, वो सब देना पड़ता, तो कुछ पैसा बचता नहीं था। मैं जिस कंपनी में पहले दिल्ली में जॉब करता था तो किसी ने बताया कि सेम उसी तरह की एक कंपनी खुल रही है, तो मैंने यहाँ पे ट्राई किया, अप्लाई किया, तो मेरा यहाँ पे सिलेक्शन हो गया उस टाइम। सिलेक्शन के बाद मैंने as a assistant supervisor join किया।
uttarakhand का युवा अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद बढ़िया नौकरी का सपना लिए अनजान शहर में संघर्ष करने को मजबूर होता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसे अपने घर से और अपनों से दूर रहने का दर्द भी सताता है।
मेरे जैसा हर कोई एवरेज बंदा यही बोलेगा कि भाई कर ली पढ़ाई, इतना महंगा कोर्स कर लिया, हाईली प्रोफेशनल कोर्स कर लिया, एजुकेशन इतनी अच्छी कर ली है, तो अब बाहर जाओ और उतना अच्छा कमा के लाओ। बट मुझे चाहिए था कि नहीं, मुझे uttarakhand में ही रहना है, मुझे यहीं कुछ करना है, मुझे घर से बाहर नहीं जाना।
लेकिन अब एक नई सोच जन्म ले चुकी है। बहुत से लोग आज इस कंपनी में अपने परिवार के बीच अपनी जन्मभूमि में रोजगार पाकर अपने सपनों को साकार करते हुए खुशी की जिंदगी जी रहे हैं।
दूसरी सबसे बड़ी बात ये थी कि मैं अपने घर में था, अपनी पूरी फैमिली के साथ था। पैसे भी दिल्ली से थोड़ा ज़्यादा थे और खर्चे भी आधे हो गए थे। आज के लोगों को क्या है कि गांव के बगल में जिस कंपनी है और उसी कंपनी में जाके जॉब करनी है, इसलिए आज के लोगों को ज़्यादा मतलब दिल्ली जैसे शहर में जाके संघर्ष करने की ज़रूरत नहीं है।
Thank God कि मुझे यही मिला जो मैं चाहती थी, R&D biotech department वही मिला। यहाँ के एटमॉस्फेयर से जो कामनेस और जो सीखने की इच्छा पैदा हुई है ना, वो शायद कहीं और नहीं होती।
I just completed my post-graduation in Uttarakhand and just came near about my hometown for the working environment. I'm pretty sure that more of young talent will come over here and it will help in stop migration.
तो लगभग 90% एम्प्लॉय जो फैक्ट्री में हैं वो लोकल हैं। ये हमारा सौभाग्य है कि जहाँ भी और जिन भी लोगों से हमारा संपर्क हुआ, चाहे वो लोकल हो, गांव वाले हों, सरकारी महकमा हो या जो भी लोग हैं, उनसे हमें बहुत सहयोग मिला।
Ambe ने जहां अपने कर्मचारियों को उचित ट्रेनिंग देकर उन्हें आत्मनिर्भर बनाया, वहीं कई लोगों के लिए मुसीबत की घड़ी में सहारा बनकर भी सामने आई।
मेरे हस्बैंड सर 2012 में एक्सपायर हो गए थे। उसके बाद मुझे बहुत दुख झेलने पड़े, काफ़ी कि सबके ताने सुनने पड़े, बहुत कुछ हुआ। कुएं का मेढक एक बोलते हैं हमारे उसमें कि कुएं का मेढक कुआं ही सड़ेगा। मुझे यही था अपनी ज़िंदगी से कि बच्चों को किसके आगे हाथ फैला के पालूँ। कंपनी में हमारे कोई अपने लोग रहते हैं, इसलिए मैंने उन्हें पता किया तो उन्होंने बोला यहाँ पे जॉब है, तो वहाँ पे आई। वहाँ पे मैं पहले एक हेल्परी के उसमें काम किया, आज मैं अच्छे से उस पर पहुँच गई हूँ। कैप्सूल रूम में मैं वहाँ की वो इंचार्ज हूँ। कंपनी पढ़ाई का खर्चा वर्चा देती है बच्चों का, उनका सपोर्ट रहता है कि अगर कोई भी दिक्कत हो, परेशानियाँ हो, मतलब कंपनी वाले हर तरफ से सॉल्व करते हैं।
आमतौर पर जब किसी ग्रामीण इलाके में फैक्ट्री लगती है तो पारंपरिक व्यवसाय को छोड़कर लोग नए काम अपना लेते हैं, लेकिन Ambe phytoextracts private limited के आने से काम के नए अवसर तो मिले ही, साथ ही खेती बाड़ी करने वाले किसानों का भी सशक्तिकरण हुआ।
सबसे बढ़िया बात कि फैक्ट्री भी बहुत अच्छी चल रही है और पूरा गांव हरा भरा है, परिवार वहाँ रह रहे हैं, खेती पूरी हो रही है, वहाँ पशु पालन हो रहा है, सारी की सारी समस्याएं लगभग ना के बराबर हैं। और जो आसपास के लगभग लगभग 10-12 गांव खुशहाली के साथ लोग वहाँ पे रह रहे हैं।
ऐसे पहले दिल करन चाहे नौकरी, फिर हम घर आ गए कंपनी बंद। वही में मेरे पति इलेक्ट्रिशियन काम कर दिया होगा। खेती बाड़ी भी कर चाहे हम पहले भी करन चाहे, कुछ नहीं होना चाहे। आप थोड़ा बहुत तब कंपनी वाले बोल कि तुम मतलब जन अदरक मिर्च जौ गेहूँ हल्दी आंवला बोलन चाहिए तो उगाओ, तो बोलन चाहे हमारे पास लिया तो हम बेचन चाहे, तो वैसे थोड़ा बहुत घर सही चलन चाहे।
जो आज तक कैशलेस जो खेती होती थी, आज वो कैश वाली खेती हो गई है। आपने उगाया, काटा और ले गए फैक्ट्री और आपको इमीडिएट कैश मिला। तो ये फ़ायदे कंपनी को भी हो रहे हैं और कंपनी से लोगों को भी हो रहे हैं और ये धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है।
यहाँ के लोग मेहनत करने को हमेशा तत्पर थे, बस मौके नहीं मिलते थे। अब तस्वीर पूरी बदल चुकी है। नौकरी के अवसर पाकर युवा खुश हैं, अपने परिश्रम का सही मोल पाकर किसान खुश हैं और छोटे मोटे काम धंधे में लगे लोग भी अपनी आमदनी में आए उछाल से काफी खुश हैं।
नहीं, पैसा तो आज ज़्यादा कमा रहे हैं पहले से, क्योंकि अब कारोबार बढ़ा है तो ज़्यादा हो गई। पहले हमारी छोटी दुकान थी, हम 4000 रुपये कमाते थे। उसके बाद जो है हमारे यहाँ पे कंपनी खुली। कंपनी खुलने के बाद हमने 2-4 कमरे बनाए। 2-4 कमरे बनाने के बाद हमारा थोड़ा कारोबार बढ़ गया, कंपनी वाले वहाँ आ गए, थोड़ी हमारी दुकानदारी बढ़ गई उनसे।
Ambe phytoextracts private limited अपने social wing Sheetal Singh Chaudhary charitable trust के माध्यम से uttarakhand की विलुप्त होती सांस्कृतिक धरोहरों के संरक्षण हेतु प्रयासरत है और साथ ही आसपास के क्षेत्रों में स्वास्थ्य एवं शिक्षा सुधार हेतु समय समय पर कैंपों और गोष्ठियों के माध्यम से अपने सामाजिक कर्तव्यों का निर्वहन भी कर रही है। ambe की कहानी सिर्फ एक कंपनी की कहानी नहीं है, ये कहानी है एक गांव की, एक क्षेत्र की, जहां के लोगों ने अपनी परिस्थिति को बदलने का प्रयास किया और सफल हुए। आज कंपनी और स्थानीय लोगों के अथक प्रयासों से इस क्षेत्र का चहुमुखी विकास हो रहा है। कंपनी आसपास के इलाकों में समय समय पर cultural events, sports activities, health camps और स्कूलों में एजुकेशनल कैंप आयोजित कर ambe की साफ नीयत और कर्तव्य परायणता को दर्शाता है। आज ambe से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े सभी लोग अपने जीवन को खुशहाल बना रहे हैं और अपने प्रदेश की उन्नति में योगदान दे रहे हैं। और ये सब संभव हो पाया है एक इंसान की अच्छी सोच और उस सोच से जुड़े लोगों के सहयोग से।
हम लोग खुद इस जमरे गांव की फैक्ट्री से 25 से 30 देशों में एक्सपोर्ट करते हैं और जमरे गांव आज देश विदेश में एक नाम है। मेरा हर बंदा जो मेरे साथ काम करता है वो मेरे लिए अमूल्य है और सीधी सी बात है कि उनकी वजह से ही आज सब कुछ है।
इस क्षेत्र में प्राकृतिक सुंदरता तो थी ही, लेकिन अब हंसते मुस्कुराते चेहरों से यहां की रंगत ही बदल गई है। इन चेहरों पर मुस्कान है गर्व की, स्वावलंबन की, आत्मविश्वास की। आज जमरिया गांव एक आदर्श बन चुका है और यहां के लोग एक सार्थक जीवन की मिसाल। Ambe Phytoextracts, we promise to touch more lives.